स्वागत है आपका एक बार फिर से आपकी अपने YouTube channel competition preparation पे। आई होप आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। जैसे कि मैंने कहा था कि आप लोगों के लिए यानी SSC C G L, C H S L, C P O, M T S की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हम टॉपिक वाइज सीरीज जल्द ही शुरू करने वाले हैं, जिसमें हम SSC के लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज करने वाले हैं। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं time and work से। ये जो पेपर है वो SSC फेज़ नाइन का होता है। वो फेज़ नाइन और फेज़ टेन की अगर हम बात करें तो आपके cgl और cpo के एकदम लेवल का होता है। इसमें तीन तरह के एग्जाम होते हैं, लाइक mts के लेवल पे इसमें टेंथ लेवल होता है, chsl के लेवल पे टेन प्लस टू लेवल, और अगर हम बात करें graduation लेवल यानी cgl के लेवल पे आपका graduation लेवल एग्जाम होता है। तो ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं और कुछ नई टाइप भी मिलेंगे आपको प्रश्नों में, तो ये भी ट्राई करना ज़रूरी है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में रहने वाला है। पहले प्रश्न पे आते हैं, टाइम नहीं लेंगे और प्रश्नों को समझते हुए ध्यान से करते हुए अच्छे प्रश्न जहाँ पे भी दिखे वहाँ नोट कर लेना, ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। अगर अच्छे प्रश्नों को नोट करके रखोगे तो एग्जाम टाइम में रिवाइज करने में आसानी होगी। कुछ बेसिक चीज़ें हैं आपके फ़ायदे के लिए, तो ये उनचास प्रश्न करने वाले हैं, तीनों टेंथ ट्वेल्थ और graduation लेवल, लेवल मिला के आपके उनचास प्रश्न होने वाले हैं। ये आपके फ़ायदे के लिए, मेरे फ़ायदे के लिए आपको वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल पर नए होना तो सब्सक्राइब कर लेना है। इतना बेसिक काम आपको करना है। इस वीडियो पे जैसे थाउजेंड लाइक्स पहुंचेंगे हम तुरंत अगला टॉपिक ले आएंगे। ये मेरी लालच समझो या महत्वाकांक्षा समझो या एस्पिरेशन, जो भी समझना है समझ सकते हो। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं, पहले प्रश्न पे आ जाते हैं। पहला प्रश्न क्या दिख रहा है, टेंथ लेवल का एग्जाम का पेपर है, ठीक है। इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए आपको करने में। कहा गया ए और बी एक कार्य को चौबीस और अड़तालीस दिन में कर सकते हैं, यानी अगर मैं ए की बात करूं तो चौबीस दिन में कर सकता हूं और बी अड़तालीस दिन में। कहा गया एक साथ मिलकर कार्य करते हुए उन्होंने सी की मदद से उस कार्य को बारह दिन में पूरा करा। अब आपको क्या क्या डेटा दिया गया उसको लिख लेते हैं। ए किसी कार्य को चौबीस दिन में कर लेता है, बी भाई साहब को वही कार्य करना है तो बी भाई साहब को फोर्टी एट डेज लगते हैं। और अगर ए बी सी तीनों मिलके कार्य करते हैं तो कितने दिन में कर लेते हैं, ट्वेल्व डेज में कर लेते हैं। मैंने हमेशा आपको बताया time and work की स्टार बैच की बेसिक क्लास भी देखना तो आपको वहाँ पता चल जाएगा। मैंने बताया कि जो डेज दिए रहे हैं उसका तुरंत ले लिया करो एलसीएम। चौबीस, अड़तालीस और बारह का एलसीएम अड़तालीस हो जाएगा। कैसे? क्योंकि अड़तालीस चौबीस से भी डिविजिबल है, बारह से भी। अगर तीन संख्या दी गई हो उसमें एक संख्या बाकी दोनों से डिविजिबल है तो वही उनका एलसीएम हो जाती है। तो एलसीएम सबसे बड़ी वाली संख्या यानी अड़तालीस एलसीएम हो गया। अब जो एलसीएम आएगा वही मान लेंगे टोटल वर्क, यानी टोटल वर्क यहाँ पे कितना हो गया आपका फोर्टी एट यूनिट। तो अगर ए चौबीस दिन में अड़तालीस यूनिट करता है, it means we can say कि ए एक दिन में दो यूनिट करता है, बी अड़तालीस दिन में अड़तालीस यानी एक दिन में एक, और ए बी सी मिलके बारह दिन में अड़तालीस यानी एक दिन में चार। ये समझने के लिए है, एग्जाम में आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमें पता है ए बी सी मिलके चार यूनिट करते हैं और ए और बी मिलके तीन यूनिट, तो सी कितना करता है, तीन प्लस सी बराबर चार यानी सी बराबर एक यूनिट, यानी C can do only one unit a day, ठीक है। सी केवल एक यूनिट एक दिन में कर सकता है। हमसे पूछा गया पाँच बटे छः भाग को करना है, पूरा कार्य है अड़तालीस, अड़तालीस का पाँच बटे छः कितना हो जाएगा, चालीस, यानी चालीस यूनिट सी ने करना है। तो सी एक यूनिट पर डे करते हुए चालीस यूनिट कितने दिन में कर लेगा? चालीस दिन में। पहला प्रश्न था, बहुत बेसिक से करवाया, आगे धीरे धीरे आपको स्पीड देखने में आएगी। उनचास प्रश्न उनचास मिनट से ज़्यादा हमारा ओवरऑल नहीं लगना चाहिए। क्या कहा गया? ए कोई कार्य दस दिन में कर सकता है, उसने छः दिन तक काम किया और उसके बाद काम छोड़ के चला गया। इतना दिखते ही आपके दिमाग में होना चाहिए कि ए ने अगर दस दिन में पूरा काम करना था और छः दिन तक कार्य किया, यानी उसने कितना काम किया होगा? छः बटे दस हिस्सा कर दिया होगा। क्योंकि अगर दस दिन में पूरा काम कर सकता है तो एक दिन में एक बटे दस, तो छः दिन में छः बटे दस। छः बटे दस का मतलब हो गया तीन बटे पाँच यूनिट। तीन बटे पाँच यूनिट या तीन बटे पाँच हिस्सा। आपने कहा कार्य का तीन बटे पाँच हिस्सा ए ने कर दिया। अब बचा कितना है? दो बटे पाँच। अरे कोई कार्य एक था, एक कार्य था, हम यही तो कहते हैं कि एक काम है। एक किसी को बुलाते भैया इधर आओ एक काम है, तो एक यूनिट काम ना हो के एक काम है। तो पूरे कार्य का तीन बटे पाँच हिस्सा हो चुका है, तो दो बटे पाँच हिस्सा बचा हुआ है। अब ये जो बचा हुआ हिस्सा है वो बी आठ दिन में कर सकता है, यानी बी आठ दिन में दो बटे पाँच हिस्सा करता है, यानी दो बटे पाँच बेसिकली कितना हो गया? दो बटे पाँच भिन्न में अगर लिखा हो तो उसको परसेंटेज में कितना कहते हैं? चालीस परसेंट। यानी बी आठ दिन में चालीस परसेंट करता है, यानी बी एक दिन में कितना करता है? पाँच परसेंट। अगर बी एक दिन में पाँच परसेंट करता है तो पैंसठ परसेंट करने के लिए पैंसठ बटे पाँच यानी कि तेरह दिन की आवश्यकता होगी। समझ आ रहा है? चलो बहुत बढ़िया। अगर आपसे कहा जाए ना कि कोई आपसे ज़्यादा इफिशियंट है, इसका मतलब होता है कि वो आपसे उतना प्रतिशत ज़्यादा कार्य एक दिन में या एक दिए गए समय में कर सकता है। कहा गया ए जो है बी से चालीस प्रतिशत ज़्यादा इफिशियंट है। देखो अगर आपसे कोई कहे कि भैया ए बी से इतना एक्स परसेंट ज़्यादा इफिशियंट है, तो अगर देखो ए अगर कहा जाए बी से एक्स परसेंट ज़्यादा इफिशियंट है, कौन? ए, किससे? बी से। कितना परसेंट? एक्स परसेंट। तो ए द्वारा लिया गया दिन हो जाएगा हंड्रेड बटे hundred plus x into B. बस इतना ध्यान रखना। यानी आपको बी क्या? बी द्वारा लिए गए दिन। यानी अगर कहा जाए बी से ए एक्स परसेंट ज़्यादा इफिशियंट है, तो बी को अगर बी डे लगता होगा तो ए को सौ बटे सौ धन एक्स इंटू बी दिन लगेगा। ऐसे समझिए पहले। अब देखो ये तो आपकी ट्रिक हो गई। बेसिक क्या कहता है कि बी की तुलना में ए चालीस प्रतिशत अधिक कुशल। अब किसका चालीस परसेंट निकालना आसान होता है? आप कहेंगे पाँच का, यानी बी का एक दिन का कार्य मान लेते हैं पाँच यूनिट, तो ए कितना करेगा? पाँच से चालीस परसेंट ज़्यादा, यानी कि दो यूनिट ज़्यादा, यानी ए एक दिन में सात यूनिट करेगा। अब आपसे कहा गया अगर पाँच यूनिट पर डे हो तो बी कार्य को चौदह दिन में पूरा कर सकता है। अगर एक दिन में पाँच करता है तो चौदह दिन में सत्तर, यानी सत्तर यूनिट टोटल कार्य था। अगर सत्तर यूनिट टोटल कार्य था तो आपसे पूछा गया ए कितने दिन में पूरा कर लेगा? ए एक दिन में करता है सात, तो सत्तर करने के लिए दस दिन की आवश्यकता होगी। ये तो बेसिक हो गया। अगर ट्रिक से करने जाओगे, ये ट्रिक आपको रटाने के लिए है। आप एग्जाम में क्या काम करोगे? आपने कहा बी द्वारा लिए गए दिन, यानी बी की वैल्यू चौदह, सौ बटे सौ धन चालीस यानी एक सौ चालीस, सौ बटे एक सौ चालीस यानी पाँच बटे सात, यानी पाँच बटे सात गुणे चौदह, सात दूनी चौदह यानी पाँच दूनी दस दिन लगेंगे एक। समझ में आ गया? इफ इट इज सेड कि बी की तुलना में यानी in comparison to B A is X percent more efficient या A is X percent more efficient than B, then how many days will A take to complete the same work which is done by B in B days. अगर आपसे कहा जाए कि बी से ए एक्स परसेंट ज़्यादा कुशल है, एफिशिएंट है, तो ए कितना टाइम लगेगा? सौ बटे सौ प्लस एक्स इंटू बी द्वारा लिए गए दिन। बस सीधी सी बात है। कहा गया कि ए बाईस सौ पचास रुपये कमाता है अगर वो प्रतिदिन आठ घंटे काम करता है। बी को सैंतीस सौ पचास रुपये की कमाई होती है अगर वो छः घंटे काम करता है। तो पर आर वेजेस का आपको अनुपात बताना। सीधी सी बात है, ए बाईस सौ पचास आठ घंटे में कमाता है यानी एक घंटे में बाईस सौ पचास बटे आठ। बी सैंतीस सौ पचास छः घंटे में यानी एक घंटे में सैंतीस सौ पचास बटे छः। अब ये कैलकुलेशन चेक कर रहे हैं ना कि time & work. आपने कहा कट पिट रहा है, मैंने कहा बिल्कुल कट पिट रहा है। आपने कहा क्या, मैंने कहा जीरो जीरो कट गया। आपने कहा और क्या कट रहा है, मैंने कहा तीन से कट रहा है, तीन दूनी छः, तीन से कटेगा एक सौ पच्चीस। आपने कहा और क्या कट रहा है, मैंने कहा दो से दो चौको आठ। आपने कहा और क्या कट रहा है, मैंने कहा पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस नवैया दो सौ पच्चीस। यानी अब आपका हो गया नौ गुणे एक और चार गुणे पाँच, यानी नौ बटे बीस आपका रेशियो हो गया। क्लियर हो गया। अगले प्रश्न में क्या कहा गया, कहा गया कि ए बी सी एक तिहाई कार्य को पंद्रह दिन, तीस दिन और दस दिन में कर सकते हैं। अगर एक तिहाई कार्य दिया जाए तो सीधे सीधे आप पहले लिखते चलो कि पूरा कार्य, अगर ए एक तिहाई कार्य को पंद्रह दिन में करता है तो ए पूरा कार्य पैंतालीस दिन में, बी एक तिहाई कार्य को तीस दिन में यानी बी पूरा कार्य नब्बे दिन में, और सी एक तिहाई कार्य को अगर दस दिन में करता है यानी सी पूरा कार्य तीस दिन में करता है। ये दिया गया। कहा गया ए ने कार्य करना आरंभ किया, एक दिन बाद सी उसके साथ जुड़ गया और बी कार्य आरंभ होने के तीन दिन बाद उसके साथ जुड़ा, तो सी ने कितने दिनों तक कार्य किया ये पूछा गया। कहा गया कार्य स्टार्ट हो चुका। अब सबसे पहले तो ये बात करो ना कि कितने यूनिट कार्य था। आपने कहा पैंतालीस और नब्बे और तीस का हमने ले लिया एलसीएम। पैंतालीस, नब्बे और तीस का अगर हम एलसीएम ले लेंगे तो आपको पता है कि पैंतालीस, नब्बे और तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, नब्बे, क्योंकि नब्बे से पैंतालीस भी डिविज, मतलब नब्बे पैंतालीस से भी करता है और नब्बे तीस से भी करता है। हम मान लेते हैं टोटल कार्य नब्बे यूनिट था। ए पैंतालीस दिन में नब्बे यानी ए एक दिन में दो, बी नब्बे दिन में नब्बे यानी बी एक दिन में एक, और सी तीस दिन में नब्बे यानी सी एक दिन में तीन यूनिट कार्य करता है। अब आपसे क्या कहा गया, आगे देखो, ए ने कार्य करना आरंभ किया, एक दिन बाद सी उसके साथ जुड़ गया, यानी ए ने काम करना शुरू कर चुका कर दिया है, ठीक है, और बी कार्य आरंभ होने के तीन दिन बाद जुड़ा। देखो सीधी सी बात है मेरे भाई कि अगर ए ने कार्य करना शुरू किया और मान लेते हैं कुछ दिन कार्य हुआ, एक्स दिन काम हुआ, तो ए एक दिन में दो यूनिट करते हुए एक्स दिन करता है, यानी टू एक्स काम इसने कर लिया, ठीक है। दूसरी चीज, बी एक दिन में कितना करता है, बी एक एक यूनिट करता है, एक यूनिट करते हुए चूंकि बी कार्य आरंभ होने के तीन दिन बाद स्टार्ट करता है, यानी अगर कार्य एक्स दिन हुआ होगा तो बी उससे तीन दिन कम काम करा होगा, यानी बी ने एक्स माइनस तीन दिन काम किया, यानी बी ने कुल कितने यूनिट काम कर दिया, one into x minus three, और बचा कितना, सी। सी एक दिन में करता है तीन यूनिट, वो एक दिन बाद जुड़ा था, यानी तीन यूनिट पर डे करते हुए उसने एक्स माइनस वन दिन काम किया और कार्य हो गया खत्म, यानी कि नब्बे के बराबर। <coughs> ये समझाने के लिए था।
दो तीन तीन छः, छः एक्स हो गया, तीन और तीन छः, छः नब्बे में जुड़ेगा छियानवे, छः एक्स बराबर छियानवे, एक्स बराबर सोलह। एक्स क्या था, कितने दिन तक कार्य चला। अब आपसे ये पूछा गया था एक्स की वैल्यू आते ही आप सोलह मार्क करके गलत आंसर लेके चले आओगे मुंह बना के। देखो x बराबर सोलह, x हमने क्या माना कि कितने दिन काम चला। अगर x वो राशि है जितने दिन काम चला, हमें पता है कि c एक दिन बाद जुड़ा था, यानी c से एक दिन कम काम करता है, यानी c ने पंद्रह दिन काम किया। क्लियर। देखो अगला प्रश्न देख लेते हैं। कहा गया three men do as much work as four boys do in इक्कीस दिन। तीन आदमी चार लड़कों के बराबर कार्य करते हैं और ये इक्कीस दिन में काम खत्म कर लेते हैं। तीन आदमी चार लड़कों, औरतें नहीं, चार लड़कों के बराबर कार्य करते हैं और इक्कीस दिन में खत्म कर लेते हैं। देखो यानी तीन, अगर आपसे कहा जाए इक्कीस दिनों में चार लड़के जितना काम करते हैं उतना काम तीन पुरुष कर सकते हैं। यहाँ पे दोनों के लिए दिन इक्कीस दिन ही है, यानी आपसे बेसिकली दे दिया गया कि चार आदमी और तीन आदमी चार लड़कों के बराबर काम करते हैं, ये दिया गया। अब एक बात बताओ, <clears throat> अगर मैं कहूँ थ्री एम बराबर फोर बी, तो अगर हम कहें कि आदमी की एफिशिएंसी चार है, यानी आदमी एक दिन में चार यूनिट काम करता है, तो बच्चे एक दिन में तीन यूनिट करते हैं। अब आप चाहे अगर बच्चा एक दिन में तीन यूनिट करता है तो आपने कहा चार बच्चे एक दिन में कितना करेंगे, बारह यूनिट, तो कार्य कितना हो गया, अगर इक्कीस दिन तक कार्य चला तो कार्य हो गया इक्कीस गुणे बारह, ऐसे कहें। या फिर हम ऐसे कहते हैं कि एक आदमी अगर चार यूनिट करता है तो तीन आदमी मिलकर कितना करते होंगे एक दिन में, बारह यूनिट, तो बारह यूनिट पर डे होते हुए इक्कीस दिन लगा तो टोटल वर्क आ गया इक्कीस गुणे बारह। क्लियर हो गया। अब ये टोटल वर्क हो गया। अगर कहा गया इसी वर्क को किसने करना है, नौ पुरुष और दो लड़के, एक पुरुष चार यूनिट यानी नौ पुरुष छत्तीस यूनिट, दो लड़के, एक लड़का तीन यूनिट तो दो लड़के छः यूनिट, यानी इतना टोटल वर्क है, एक दिन में इतना कार्य हो रहा है तो कितना दिन लगेगा। आपने कहा इक्कीस गुणे बारह बटे बयालीस, यानी कि इक्कीस से बयालीस कट जाएगा दो, दो से बारह में डिवाइड होगा छः। क्लियर हो गया। बहुत मजे आ रहे होंगे ना, अभी टेंथ लेवल का कर रहे हो, कोई बात नहीं। कहा कि पी क्यू आर मिलके किसी कार्य को छप्पन दिन में पी और क्यू उस कार्य का एक चौथाई कर सकते हैं जितने कार्य आर अकेले कर सकता है। देखो पी क्यू और आर अगर एक साथ करें तो छप्पन दिन में कार्य कर सकते हैं। बोलो क्लियर है। कहा गया पी और क्यू बराबर है आर, सॉरी आपसे कहा गया पी और क्यू मिलकर उस कार्य का एक चौथाई कार्य कर सकते हैं जितना आर अकेले कर सकते हैं, यानी पी और क्यू मिलके आर का एक चौथाई करते हैं, यानी आर अगर चार यूनिट करता है तो पी और क्यू मिलके एक यूनिट करते हैं। बोलो क्लियर है। तो कहा गया अगर पी और क्यू ही कार्य करते हैं तो कितने दिन में पूरा होता है। देखो पी और क्यू एक यूनिट करते हैं, आर चार यूनिट, यानी एक दिन में अभी जब तीनों एक साथ कार्य कर रहे थे तो कितना कार्य हो रहा था, पाँच यूनिट। पाँच यूनिट पर डे करते हुए छप्पन दिन लगे, यानी टोटल कार्य कितना हो गया पाँच गुणे छप्पन। टोटल कार्य कितना हो गया पाँच गुणे छप्पन। और हमने करवाना किससे है, पी और क्यू से। पी और क्यू एक दिन में एक यूनिट करते हैं, पाँच गुणे छप्पन करने पाँच गुणे छप्पन दिन लगेंगे, यानी कि दो सौ अस्सी दिन लगेंगे।
आठ आदमी किसी कार्य को चौवन दिन में कर सकते हैं, तो कहा गया in how many days six men and twelve boys complete the same work if one man man work as two boys. देखो आपसे कहा गया आठ आदमी किसी कार्य को चौवन दिन में कर सकते हैं, ये दे दिया गया। कहा गया अगर एक आदमी दो लड़कों के बराबर काम करता हो, यानी एक आदमी बराबर दो लड़के हों, तो छह आदमी और बारह लड़के मिलकर कितने दिन में करेंगे? आपको पता है एक आदमी बराबर बारह लड़के, एक आदमी बराबर दो लड़के, तो बारह लड़के कितना हो जाएगा? छः आदमी, यानी छः आदमी इधर और छः आदमी इधर, यानी बारह आदमी से पूछा गया, बारह आदमी अगर काम करे, हम कहें छः आदमी और बारह लड़के, या कहें कि बारह आदमी, क्योंकि बारह लड़के छः आदमी के बराबर हो गए और छः आदमी अलग, यानी बारह आदमी कितने दिन में, आठ आदमी चौवन दिन में, बारह आदमी कितने दिन में निकाल ले। ये देखो कहा गया पचास आदमी आठ घंटे पर डे काम करते हो, बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा M one D one H one is equal to M two D two H two पढ़ा था, यानी कि आदमियों की संख्या गुणे दिनों की संख्या गुणे घंटों की संख्या बराबर आदमियों की संख्या दिनों की संख्या घंटों की संख्या, यानी एम डी एच मसाला हमेशा कांस्टेंट रहता है, इसका स्वाद कांस्टेंट रहता है, इससे याद रखेंगे। पचास आदमी बीस दिन में कर सकते हैं, आठ घंटे अगर पर डे करें। कहा गया इन हाउ मेनी डेज, यानी डी टू निकालना है। बत्तीस आदमी दस घंटे पर डे करते हुए डी टू की वैल्यू निकालनी, तो बत्तीस गुणे दस इधर आ जाएगा, बस आपका आंसर आ जाएगा। बोलो क्लियर है? आठ से कटा चार, दस से कटा दस दूना बीस, दो से कटा दो, दो से कटा पच्चीस। क्या कहा गया? A takes four times as much as B and thrice as much as C to finish a work. देखो एक बात कही गई कि ए जो भाई साहब है ना, वो ए भाई साहब जो है वो बी से चार गुना काम टाइम लेते हैं, यानी और सी से तीन गुना टाइम लेते हैं। यानी ऐसे समझो कि अगर इफिशियंसी की बात करें तो बी की इफिशियंसी ए की चार गुनी, अगर चार गुना टाइम ए लेता है तो यानी कि बी चार गुना काम करता है ए से। अगर ए बी द्वारा लिए गए समय के अगर चार गुना टाइम लेता है तो इसका मतलब ए की इफिशियंसी कम होगी, तभी तो ज़्यादा समय लग रहा है, यानी बी बराबर चार ए दिया गया और सी बराबर तीन ए दिया गया। तो कहा गया वह एक साथ मिलकर कार्य करते हैं, उस कार्य को चौबीस दिन में कर सकते हैं। इस जानकारी के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा? देखो अगर मैं मानूं ए एक यूनिट करता है तो सी का यहाँ से कितना हो जाएगा, सी एक दिन में तीन यूनिट करेगा और बी वाई साहब एक दिन में चार यूनिट करेंगे। आप कहा गया ए बी सी एक साथ काम करें, ए एक यूनिट, बी चार यूनिट और सी तीन यूनिट, यानी तीनों मिलकर चार तीन सात एक आठ यूनिट एक दिन में करेंगे। आठ यूनिट अगर एक दिन में करते हैं तो चौबीस दिन में कंप्लीट होता है, यानी टोटल वर्क आ गया आठ गुणे चौबीस, ये हो गया टोटल वर्क। अब आपसे क्या पूछा, आपसे कहा गया इस जानकारी के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सत्य होगा। C is most efficient, C कितना काम करता है तीन यूनिट, बी करता है चार यूनिट, क्या ये सही है? सबसे ज्यादा एफिशिएंट यानी जो सबसे ज्यादा काम करेगा, सबसे ज्यादा काम बी करता है, यानी पहला स्टेटमेंट गलत है। B and C are most efficient takes छत्तीस डेज, <clears throat> अगर बी और सी एक साथ कार्य करें तो सात यूनिट एक दिन में होगा, ये क्या छत्तीस दिन लेंगे? नहीं, यानी ये भी गलत, क्योंकि देखो आप चौबीस पच्चीस दिन लेंगे, क्लियर हो गया। ए इज मोस्ट एफिशिएंट, आपने कहा ए तो एक ही यूनिट कार्य करता है तो ये तो कैसे मोस्ट एफिशिएंट, यानी ये भी गलत, तो यही सही हो जाएगा।
कहा गया ए किसी कार्य को करने में बयालीस दिन लेता है, बी उसी कार्य के दो तिहाई को करने में, ठीक है, B complete the same work in two third of the time taken by A, यानी कि बी उसी कार्य को बयालीस के दो बटे तीन यानी कि अट्ठाईस घंटे में कर सकता है। तो कहा गया what fraction of work will they do in fourteen hours. A बयालीस घंटे में कर सकता है, बी उसी कार्य का दो तिहाई उतने ही समय में कर सकता है। इसका मतलब कि दो तिहाई समय में उतना ही काम कर सकता है, यानी कि अगर ए को बयालीस घंटे लगते हैं तो बी को उसका दो तिहाई यानी अट्ठाईस घंटे लगते हैं। अब आप देखो <clears throat> ए बयालीस और बी अट्ठाईस। अब आपसे पूछा गया कि कितना चौदह घंटे में कितना पार्ट कर देंगे। अगर ए बयालीस घंटे में पूरा कर सकता है तो चौदह घंटे में एक तिहाई करेगा, और ये अट्ठाईस घंटे में पूरा कार्य कर सकता है तो चौदह घंटे में एक बटे दो करेगा, यानी कि दोनों मिलके कितना करेंगे, एक बटे तीन धन एक बटे दो, यानी कि पाँच बटे छः यूनिट करेंगे, पाँच बटे छः हिस्सा करेंगे। ये प्रश्न में कुछ है, ए पच्चीस दिन में कर सकता है, बी बीस दिन में, वो एक साथ चार दिन काम करते हैं। अब पहले पच्चीस और बीस दिन दिखा, इसका हम लेंगे एलसीएम। एलसीएम कितना है, सौ, सौ यूनिट टोटल कार्य हो गया, यानी हम कह सकते हैं यहाँ से टोटल कार्य जो है, टोटल वर्क बराबर आ गया सौ यूनिट। बोलो क्लियर है। ए पच्चीस दिन में सौ यानी कि एक दिन में चार, बी बीस दिन में सौ यानी बी एक दिन में पाँच यूनिट करता है। कहा गया हुए चार दिन तक एक साथ मिलकर कार्य करते हैं, अगर दोनों मिलकर करेंगे तो एक दिन में नौ यूनिट होगा, तो चार दिन में छत्तीस यूनिट हो गए, सौ यूनिट था छत्तीस यूनिट हो गया, यानी कि चौंसठ यूनिट बचा हुआ। शेष कार्य को सी द्वारा आठ दिन में पूरा किया जाता है। सी अगर चौंसठ यूनिट आठ दिन में करता है तो एक दिन में सी द्वारा किया गया कार्य चौंसठ बटे आठ यानी कि सी एक दिन में आठ यूनिट काम करेगा। तो कहा गया सी अकेले मूल कार्य के चालीस परसेंट भाग को कितने दिन में कर देगा। मूल कार्य कितना था, सौ यूनिट, उसका चालीस परसेंट करवाना है यानी कि चालीस यूनिट करवाना है। सी एक दिन में करता है आठ, तो चालीस यूनिट करने के लिए पाँच दिन। ए किसी कार्य का तीन चौथाई बारह दिन, अगर किसी कार्य का तीन चौथाई बारह दिन में करता है तो आप कह सकते हैं एक चौथाई, एक चौथाई कितने दिन में, चार दिन में, तो पूरा कार्य सोलह दिन में, यानी तीन चौथाई बारह दिन में तो पूरा कार्य ए सोलह दिन में कर सकता है। बोलो क्लियर। बी चार बटे पाँच हिस्सा बीस दिन में, चार बटे पाँच हिस्सा अगर बीस दिन में तो एक बटे पाँच हिस्सा पाँच दिन में, यानी पूरा कार्य बी पच्चीस दिन में। अरे देखो चार बटे पाँच बीस दिन में, तो एक बटे पाँच चार पंचे बीस, यानी एक बटे पाँच पाँच दिन में, तो पूरा पाँच से गुणा कर दो, यानी कि बी पूरा कार्य पच्चीस दिन में कर सकता है। अब आपको दोनों का अलग अलग दिन आ गया। अगर ए ए दिन में करता हो, बी बी दिन में करता हो, तो दोनों मिलके ए इंटू बी बटे ए धन बी दिन में करते हैं, यहाँ से आप निकाल सकते हैं, यानी सोलह गुणे पच्चीस चार सौ बटे इकतालीस आपका आंसर हो जाएगा। क्या कहा गया, दस आदमी और आठ औरतें किसी कार्य को साढ़े सात दिन में कर सकती हैं, छः आदमी और नौ औरतें उसी कार्य को दस दिन में, पैंतीस औरतें अकेले किस कितने दिन में कर लेंगे। देखो आपको हमेशा पता होना चाहिए कि कितने भी व्यक्ति करें और कितने भी दिन में करें, हमेशा अगर एक कार्य की बात की गई तो वो कार्य बराबर ही होगा। बोलो क्लियर है। तो दस आदमी और आठ औरतें यानी ten man plus eight women मिलके साढ़े सात दिन में करती हैं, यानी कि पंद्रह बटे दो दिन में इनके द्वारा किया गया कार्य जो है वही कार्य छः आदमी और नौ औरतें मिलके, छः आदमी और नौ औरतें मिलके कितने दिन में करती है मेरे भाई? छः आदमी और नौ औरतें मिलके दस दिन में करती हैं। यहाँ से मैन और वुमेन का रेशियो आ जाएगा, निकाल लो। पाँच से कटेगा पाँच तिया पंद्रह, पाँच से कटेगा ये दो हो जाएगा, दो से ये कटेगा पाँच, ये हो जाएगा चार। अब गुणा कर लो, यानी कि पंद्रह वुमेन प्लस पंद्रह मैन प्लस आठ, पंद्रह मैन प्लस बारह वुमेन बराबर, यहाँ से बारह मैन प्लस अट्ठारह वुमेन हो जाएगा। बोलो क्लियर है? तो यहाँ से अगर आप सॉल्व करोगे तो थ्री, थ्री मैन बराबर सिक्स वुमेन या एक मैन बराबर टू वुमेन, एक मैन बराबर टू वुमेन आ जाएगा। <clears throat> यानी अगर औरत एक यूनिट करती है तो आदमी दो यूनिट करता है। अब आप कार्य निकाल लो, टोटल वर्क चाहे यहाँ से निकालो चाहे यहाँ से निकालो, टोटल वर्क कितना हो जाएगा? आदमी की जगह पे दो और औरत की जगह पे एक पुट कर दो, तो छः दूनी बारह और नौ इक्कीस यूनिट, इक्कीस यूनिट एक दिन में, दस दिन में दो सौ दस, यानी टोटल वर्क हो गया दो सौ दस यूनिट। अब टोटल वर्क दो सौ दस यूनिट है, एक दिन में पैंतीस महिलाएं, अगर एक महिला एक यूनिट करती है, पैंतीस महिलाएं पैंतीस यूनिट करेंगी, तो दो सौ दस यूनिट करने के लिए दो सौ दस बटे पैंतीस यूनिट यानी कि वो दो सौ दस बटे पैंतीस दिन यानी कि छः दिन की आवश्यकता होगी। क्लियर हो गया मेरे भाई, समझ आ गया? चलो अगले प्रश्न पे आते हैं। ए चौरासी दिन लेता है किसी कार्य को करने में, बी एक चौथाई टाइम में कार्य खत्म कर देता है, यानी ए चौरासी दिन में, बी इसका एक चौथाई यानी बी इक्कीस दिन में करता है, तो बारह घंटे की अवधि में उस कार्य के कितने भाग को पूरा कर लेंगे? देखो बारह बटे इक्कीस तो ये भाई साहब कर लेंगे और बारह बटे चौरासी ये भाई साहब कर लेंगे, ठीक है। बारह बटे चौरासी कितना हो जाएगा? दो बटे चौदह, मतलब ऐसे काट लो, एक बटे सात, और ये कितना हो जाएगा? चार बटे सात, नहीं चार बटे सात इन्होंने कर लिया, एक बटे सात इन्होंने, दोनों ने मिलकर पाँच बटे सात यूनिट कर लिया। पीडीएफ से प्रैक्टिस करते रहना। कहा गया ए एक तिहाई कार्य पाँच दिन में, बी पचास परसेंट पंद्रह दिन में, वह एक साथ कार्य करते हैं तो अपने कार्य का पचास परसेंट कितने दिन में खत्म हो जाएगा। अब इसको जुबानी करते हैं, ठीक है। ए एक तिहाई अगर पाँच दिन में करता है तो ए पूरा कार्य पंद्रह दिन में, हमने बस इतना लिखना है कि पंद्रह दिन में करता है। बी आधा पंद्रह दिन में यानी बी पूरा तीस दिन में। अब देखो अगर फिफ्टी परसेंट वर्क करना है, अब हम मान लेते हैं कि टोटल वर्क पंद्रह और तीस का एलसीएम तीस यूनिट है। अगर टोटल तीस यूनिट है तो ये पंद्रह दिन में तीस यानी एक दिन में दो, ये तीस दिन में तीस यानी एक दिन में एक, दोनों मिलके एक दिन में तीन यूनिट करेंगे। हमें टोटल वर्क पता है कि तीस यूनिट है, पचास परसेंट करवाना है, पंद्रह यूनिट करवाना है। एक दिन में अगर तीन यूनिट हो रहा है तो पंद्रह यूनिट करने के लिए पंद्रह बटे तीन यानी पाँच दिन की आवश्यकता होगी।
Time and work से इजी प्रश्न कुछ भी नहीं हो सकता। जब एग्जाम में आए तो खुश हो जाया करो कि नंबर आपको मिल गया। ए बी सी का कार्य को बारह, पंद्रह और बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। ए और बी मिलके कार्य शुरू करते हैं, बी चार दिन बाद कार्य छोड़ देता है, ए और सी मिलके कर। देखो बारह, पंद्रह और बीस का सीधे लिखो एलसीएम कितना हो गया साठ, आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। साठ यूनिट टोटल वर्क है। एक जने बारह दिन में यानी पाँच यूनिट, एक जने पंद्रह दिन में यानी एक दिन में चार यूनिट, एक दिन में बीस दिन में साठ यूनिट यानी एक दिन में तीन यूनिट करते हैं। ये ए, बी और सी के बारे में बात की गई, ये ए है, ये बी है, ये सी है। हमने काम करवाना किससे शुरू करा? हमने काम करवाना शुरू करा ए और बी से। ए और बी मिलके कार्य करेंगे एक दिन में नौ यूनिट, ठीक है, नौ यूनिट करते हुए बी चार दिन बाद छोड़ देता है, यानी अगर ये दोनों एक साथ पूछे कितना दिन काम किया तो चार दिन, तो नौ यूनिट अगर एक दिन में तो चार दिन में छत्तीस यूनिट, यानी छत्तीस यूनिट काम हो चुका है साठ में से, यानी बचा कितना चौबीस यूनिट। अब चौबीस यूनिट किसने करना है? ए और सी ने मिलके, ए और सी ने मिलके से इस कार्य को करना है। ए और सी मिलेंगे अगर तो एक दिन में पाँच तीन आठ यूनिट होगा, तो चौबीस करने के लिए चौबीस बटे आठ यानी तीन दिन की आवश्यकता होगी। प्रश्न में क्या दिया गया? नौ आदमी और छह औरतें, किसी नौ आदमी और छह औरतें यानी if nine men and six women working together can do six time as much work as one man and two women working together. अगर कहा गया नौ आदमी और छह औरतें छह गुना काम कर लेती हैं, किसका? अगर एक आदमी और दो औरत काम करे। तो आपसे कहा गया कि एक पुरुष और एक महिला द्वारा किए गए कार्य का अनुपात, अब इससे आसान कुछ हो सकता है, नौ मैन छह मैन यानी तीन मैन, बारह वुमेन और छह वुमेन, तीन मैन बराबर छह वुमेन आ गया। देखो इससे सरल प्रश्न भी नहीं हो सकता कुछ दुनिया में। बी और सी किसी कार्य के पचास प्रतिशत, ध्यान दीजिएगा पचास प्रतिशत को पंद्रह, बारह और बीस दिन में कर सकते हैं। पचास परसेंट मतलब आधा कार्य का पंद्रह दिन, बारह दिन और बीस दिन में, पंद्रह, बारह और बीस, एलसीएम ले लो, साठ हो गया, बोलो क्लियर है। अगर साठ आधा काम हुआ, ये जो आया क्योंकि फिफ्टी परसेंट वर्क है तो आधा काम साठ है तो पूरा कार्य एक सौ बीस यूनिट हो गया, ऐसे समझो। अब आपसे कहा गया ये पचास परसेंट काम को इतने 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 दिन में करते हैं, यानी ये साठ यूनिट कर रहे हैं, तो ए अगर साठ यूनिट पंद्रह दिन में करता है यानी एक दिन में चार यूनिट, बी साठ यूनिट बारह दिन में करता है यानी एक दिन में पाँच यूनिट, और सी बीस दिन में साठ यूनिट यानी एक दिन में तीन यूनिट करता है। हमसे कहा गया उन्होंने कार्य एक साथ तो शुरू किया, लेकिन ए जो है दो दिन पहले काम खत्म होने के दो दिन पहले छोड़ के भागा था। ये था थोड़ा काम चोर, उसका पेट में दर्द, लूज मोशन हो गया, तो ये कहता भैया दो दिन तो मैं काम नहीं कर पाऊंगा, बाकी आप दोनों मिलके कर लो। तो कहा गया in how many days was the work completed, कितने दिन में काम पूरा हो। देखो दो दिन तक ए नहीं आया, यानी ये भाई साहब दो दिन तक काम नहीं करते, यानी दो दिन तक किसने करा होगा, लास्ट के दो दिन इन दोनों ने करा होगा। ये दोनों अगर ये भाई साहब करें <clears throat> तो आप देख पा रहे होंगे कि <coughs> सॉरी, अगर मैं कहूँ कि ये भाई साहब एक दिन में दोनों मिलके एक दिन में आठ यूनिट करते हैं तो दो दिन में सोलह यूनिट कर लिया होगा, यानी बचा कितना एक सौ चार यूनिट। अब एक सौ चार यूनिट जो है वो इन तीनों ने मिलके कार्य कर रहा था। एक दिन में अगर ये तीनों कार्य करेंगे तो चार पाँच नौ तीन बारह यूनिट होगा। एक सौ चार यूनिट करने में एक सौ चार बटे बारह दिन की आवश्यकता हुई। छः से काटेंगे छः दूनी बारह, छः से कटेगा, और सॉरी छः से नहीं कट रहा है, चार से कट रहा है, चार तिया बारह, चार से कटेगा ये छब्बीस हो जाएगा, यानी छब्बीस बटे तीन दिन तो इन तीनों ने एक साथ काम किया और दो दिन इन दोनों ने करा, यानी टोटल कार्य कितने दिन हुआ, छब्बीस बटे तीन धन दो। छब्बीस बटे तीन कितना होता है, आठ सही दो बटे तीन, तो दो जुड़ जाएगा तो दस सही दो बटे तीन दिन लगा। बोलो क्लियर है? क्लियर हो गया, दस सही दो बटे तीन दिन टोटल कार्य खत्म हुआ। देखो अगर आपसे कहा जाए कि ए तीन गुना कार्य करता है बी का और एक साथ कार्य करते हुए तीस दिन, यानी कि ए बी को अगर हम माने एक यूनिट करता है तो ए भाई साहब तीन यूनिट करते होंगे, दोनों मिलके चार यूनिट करेंगे, चार यूनिट होने में <clears throat> चार यूनिट अगर पर डे होता है तीस दिन लगते हैं, टोटल कार्य एक सौ बीस। तो अगर टोटल कार्य एक सौ बीस है तो ए अकेला कितने दिन में करेगा, एक सौ बीस बटे तीन यानी चालीस दिन में। बोलो क्लियर है? ऐसे लिख लिया करो तीन रेशियो एक और यहाँ पे तीस, दोनों मिलके करें तो चार, दोनों मिलके चार यूनिट एक दिन में करते हैं, तीस दिन में कंप्लीट होता है, यानी कि ये इतना कार्य है। और हमसे पूछा गया किसने करना है, ए नहीं, तो तीन एक दिन में करता है यानी चालीस दिन लगेगा। क्या कहा गया, ए किसी कार्य को आठ दिन में, बी बारह दिन में, अगर वो एक साथ तीन दिन में करते हैं तो कितना काम बचा। देखो जब ऐसा प्रश्न आए तो आप या तो निकाल लिया करो कि टोटल कितने दिन में करेंगे। देखो इसको दो मेथड से करवाता हूँ मैं, मतलब हर प्रश्न दो मेथड से चार मेथड से हो सकता है time and work का, बट इसको ऐसे करवा रहा हूँ। ए आठ दिन में कर सकता है, बी बारह, एलसीएम ले चौबीस, ये आठ दिन में चौबीस यानी एक दिन में तीन, बी बारह दिन में चौबीस यानी एक दिन में दो, दोनों मिलके एक दिन में पाँच। अगर एक दोनों मिलके एक दिन में पाँच करते हैं तो तीन दिन में कितना करा होगा, अगर दोनों मिलके एक दिन में पाँच करते हैं तो तीन दिन में पंद्रह, पंद्रह इन्होंने कर दिया, चौबीस टोटल था यानी पंद्रह बटे चौबीस हिस्सा कर दिया, तीन से काट देंगे तो पाँच बटे आठ काम कर दिया, पाँच बटे आठ अगर कर दिया तो बचा कितना, तीन बटे आठ। एक तो ये तरीका हो गया। <coughs> दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका कहता है कि देखो अगर ये आठ दिन में बारह दिन में तो दोनों मिलके आठ गुणे बारह बटे आठ धन बारह यानी कि बीस, चार से काट दो दो, चार से कटेगा पाँच, यानी चौबीस बटे पाँच दिन में पूरा कार्य कर सकते हैं। अगर चौबीस बटे पाँच दिन में पूरा कार्य कर लेते हैं, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि <laughs> चौबीस बटे पाँच दिन में अगर पूरा कार्य कर सकते हैं तो तीन दिन में कितना करेंगे, यानी हम कह सकते हैं चौबीस दिन में पाँच गुना काम कर देंगे तो तीन दिन में यानी आठ से डिवाइड करो, आठ से इधर भी डिवाइड होगा, यानी कि तीन दिन में पाँच बटे आठ, यानी बचा कितना, तीन बटे आठ। अब आपको जो मेथड आसान लगे उससे कर लेना। कहा गया पच्चीस औरतें एक तिहाई काम को छः दिन में, अगर एक तिहाई काम छः दिन में तो पूरा काम अट्ठारह दिन में, यानी पच्चीस औरतें अट्ठारह दिन में काम कर लेती हैं। कार्य को पाँच दिन में पूरा करने के लिए कितने और, आपको पता है M one D one, M two D two, पता है ना, M one into D one बराबर M two into D two. आपको कितने दिन में पूरा करवाना है, पाँच दिन में, यानी पाँच गुणे एम टू बराबर पच्चीस गुणे अठारह, तो पाँच से कटेगा पाँच, यानी एम टू बराबर पाँच गुणे अठारह, यानी कि नब्बे आपका आंसर हो जाएगा। एक चीज़ और जानना <clears throat> कि अगर दो लोग मिलके किसी कार्य को ए और बी मिलके एम दिन में करते हो और ए अकेला ए दिन में करता हो तो बी कितने दिन में करेगा? एम इंटू ए बटे ए माइनस एम। अगर ए और बी मिलके एम दिन में करते हो, ए अकेला ए दिन में करता है तो बी कितने दिन में करेगा? एम इंटू ए बटे ए माइनस एम। अब इससे करें या बेसिक से आप कर सकते हो एलसीएम लेके। ए और बी सोलह दिन में कर सकते हैं, ए अकेला अड़तालीस दिन में, तो बी कितने दिन में? सोलह गुणे अड़तालीस बटे अड़तालीस माइनस सोलह यानी कि बत्तीस, तो सोलह से बत्तीस कटेगा दो, दो से अड़तालीस में डिवाइड होगा चौबीस दिन में। पी कार्य को अड़तालीस दिन में, क्यू आधा तीस दिन में यानी क्यू पूरा साठ दिन में, तो कहा गया अगर एक साथ काम करे तो तीन बटे आठ हिस्सा कितने दिन में हो जाएगा? पी अड़तालीस दिन में पूरा कार्य कर सकता है, क्यू आधा तीस दिन में यानी क्यू पूरा साठ दिन में। वह दोनों एक साथ कार्य करें तो तीन बटे आठ हिस्सा कितने दिन में पूरा होगा? देखो एक बात बताओ, ये अड़तालीस दिन में ये साठ दिन में, तो पूरा कार्य कितने दिन में हो जाएगा? अड़तालीस गुणे साठ बटे अड़तालीस धन साठ, ये आप जोड़ना आसान होना चाहिए। बारह से कट रहा है, बिल्कुल कट रहा है, बारह चौको अड़तालीस, बारह नौइया, तीन से कट रहा है, तीन तिया नौ, तीन बीस, यानी अस्सी बटे तीन दिन में तो पूरा कार्य कर देते हैं। अगर एक पूरा कार्य करने में अस्सी बटे तीन दिन लगते हैं तो तीन बटे आठ हिस्सा, तीन बटे आठ से गुणा कर दो, तीन से तीन कटा आठ से अस्सी में डिवाइड होगा, दस दिन लगेंगे। क्लियर? देखो ऐसे प्रश्न भी आते हैं, आपको ये पता होना चाहिए एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू या M one D one H one बराबर, जहाँ पे दिन घंटे और आदमी तीनों दिए गए हो वहाँ M one D one H one बराबर M two D two H two. अब जहाँ पे वर्क भी दिया गया हो तो वहाँ पे होता है एम डी एच बटे डब्ल्यू बराबर एम डी एच बटे डब्ल्यू, यानी M one D one H one बटे डब्ल्यू वन बराबर M two D two H two बटे डब्ल्यू टू। कहा कि पुरुष की कुछ संख्या अड़तालीस दिन में पूरा कर सकती है, उनके साथ तीस पुरुष और होते तो कार्य को पूरा दिन में पूरा करने में अट्ठारह दिन कम लगते। <clears throat> देखो मान लो कुछ संख्या थी एम, एम मिलके अड़तालीस दिन में, अगर एम से तीस आदमी ज़्यादा होते तो कार्य कितने दिन में हो जाता? अठारह दिन कम लगते, यानी कि तीस ही दिन लगते। तो आपसे कहा गया पुरुषों की संख्या प्रारंभ में, यानी एम की वैल्यू निकालनी है, किससे कटेगा? छः से। किससे कटेगा? इधर आठ एम बराबर पाँच एम प्लस डेढ़ सौ, यानी तीन एम बराबर डेढ़ सौ, यानी एम बराबर पचास। कार्य का पचास परसेंट बीस दिन में करता है, पचास परसेंट अगर बीस दिन में करता है यानी आधा बीस दिन में, यानी ए पूरा कितने दिन में कर सकता है? चालीस दिन में। बी उस कार्य का छाछठ से ही दो बटे तीन चालीस दिन में, वो छाछठ से ही दो बटे तीन प्रतिशत अगर दिया गया है प्रतिशत में, तो आपको पता है कि ये दो बटे तीन हिस्से के बराबर होता है, यानी बी दो बटे तीन हिस्सा चालीस दिन में पूरा करता है। अब आप कहेंगे परसेंटेज को भिन्न में कैसे, अगर दस परसेंट लिखा है तो सौ से डिवाइड कर दिया करो, आपको भिन्न मिल जाएगी। कोई भी ए परसेंट बराबर होता है ए बटे सौ, तो छाछठ से दो बटे तीन यानी दो सौ बटे तीन परसेंट, सौ से डिवाइड करेंगे तो दो बटे तीन है, यानी बी दो बटे तीन हिस्सा चालीस दिन में, यानी बी एक बटे तीन हिस्सा बीस दिन में, यानी बी पूरा कार्य साठ दिन में कर सकता है। अब देखो <clears throat> बात को समझो, ए और बी चालीस साठ का और चालीस और साठ का एलसीएम एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस यूनिट टोटल आपका एलसीएम हो गया, तो यही टोटल वर्क हो जाएगा। ए चालीस दिन में एक सौ बीस यानी एक दिन में तीन, बी साठ दिन में एक सौ बीस यानी एक दिन में दो, दोनों ने मिलकर कार्य करना शुरू करा, यानी एक दिन में पाँच यूनिट हो रहा है। छः दिन तक इन्होंने काम किया, छः दिन तक अगर काम कर देंगे तो तीन दूनी तो तीन दो पाँच और पाँच छः के तीस यूनिट हो गया, यानी अब बचा कितना नब्बे यूनिट। नब्बे यूनिट को करा किसने, सी ने, कितने दिन में, बारह दिन। सी जो है <coughs> अकेले बारह दिन में नब्बे यूनिट करता है, यानी एक दिन में बारह सत्ते चौरासी, बारह पंचे साठ, यानी एक दिन में साढ़े सात यूनिट। तो कहा कि उसी कार्य को ए बी सी एक साथ कार्य करने पे पूरा कितने दिन में कर लेंगे। एक करता है साढ़े सात यूनिट पर डे, एक करता है तीन यूनिट पर डे, एक करता है दो यूनिट, तीनों मिलके साढ़े बारह यूनिट करेंगे, एक सौ बीस उन्हें करना है, एक सौ बीस बटे साढ़े बारह दिन लगेंगे। साढ़े बारह को क्या लिख सकते हैं, पच्चीस बटे दो, बस इसी को सॉल्व करना है। पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच से कटेगा चौबीस, तो चौबीस दूना अड़तालीस बटे पाँच, यानी कि नौ सही तीन बटे पाँच दिन लगेंगे। बोलो क्लियर? एकदम सेम प्रश्न है, इसको ज़्यादा कुछ करेंगे नहीं। ए बीस दिन में, बी दो बटे पाँच हिस्सा अगर सोलह दिन में, तो यानी कि एक बटे पाँच आठ दिन में, बी चालीस दिन में कर सकता है। अब कहा गया ये बीस या चालीस, यानी अगर एलसीएम लेंगे तो चालीस आएगा, ये दो यूनिट करता है, ये एक यूनिट, यानी एक दिन में अगर दोनों एक साथ काम करेंगे तो तीन यूनिट हो रहा होगा। इन्होंने दस दिन तक कर दिया, यानी तीस यूनिट हो गया, अब बचा है दस यूनिट। दस यूनिट को सी ने बारह दिन में करा, यानी सी की इफिशियंसी आ गई दस बटे बारह। तो आपसे कहा गया अगर चालीस यूनिट पूरे पूरे को दस बटे बारह यूनिट पर डे के हिसाब से करा जाए तो कितने दिन लगेंगे? आप कहेंगे चालीस बटे दस बटे बारह या चालीस गुणे बारह बटे दस सीधे लिख के दस से चालीस काटते, दस से चालीस काटते तो ये आपका दस चौको चालीस, चार बारह अड़तालीस दिन लगता। M one D one H one बराबर M two D two H two, आपको पता है ये अट्ठाईसवें में लगा लेना। उनतीसवां प्रश्न देखो, अगर ए बी सी तीस दिन में कर सकते हैं, बी और सी पैंतालीस दिन में कर सकते हैं, बी अब ये प्रश्न करते हैं। <clears throat> देखो ए बी सी तीनों मिलके कार्य को, ए बी और सी अगर तीनों मिल जाएं तो कार्य को तीस दिन में कंप्लीट कर सकते हैं, बी और सी पैंतालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। जो जो चीज़ें दी गई हैं उसको लिखते रहेंगे। कहा बी ए से बीस परसेंट अधिक कुशल है, बी ए से अधिक कुशल होने का मतलब सबसे पहले समझो, अगर हम बी और सी को एक व्यक्ति मानते हैं, मान लो बी और सी मिलके बड़ा वाला बी बनते हैं, यानी स्मॉल बी बनते हैं, तो ये स्मॉल बी पैंतालीस दिन में और ए और स्मॉल बी तीस दिन में। मैंने अभी आपको बताया था कि अगर दो लोग मिलके एम दिन में कर रहा हो, एक अकेला ए दिन में कर रहा हो, तो जो बचा हुआ है यानी ए कितने दिन में करेगा, वो आप कहेंगे तीस गुणे पैंतालीस बटे पैंतालीस माइनस तीस। आपको पता है ना ए और स्मॉल बी मिलके तीस दिन में, स्मॉल बी अकेले पैंतालीस दिन में। तो आप कहेंगे मेरे भाई एक बात बताओ कि ए कितने दिन में करेगा, आप कहोगे पैंतालीस गुणे तीस, यानी कि पैंतालीस गुणे तीस बटे पैंतालीस माइनस तीस यानी कि पंद्रह, पंद्रह से कटेगा तीन, यानी ए अकेले कार्य को नब्बे दिन में कर लेगा, नब्बे दिन में कर लेगा।
अब आपने कहा ए अगर नब्बे दिन में कर लेता है और बी ए से बीस परसेंट अधिक कुशल है। मैं आपको बताऊं, अगर ए नब्बे दिन में कर सकता है और बी इससे बीस परसेंट ज़्यादा कुशल है तो पहले प्रश्न वाला कॉन्सेप्ट लगाओ कि बी को कितना टाइम लगेगा। बी को टाइम लगेगा सौ बटे सौ प्लस एक्स, यानी सौ बटे सौ प्लस बीस, एक सौ बीस और गुणे नब्बे, इतना दिन लगेगा। यानी ये पाँच बटे छः गुणे नब्बे, यानी बी को पचहत्तर दिन लगेगा। तो बी को अगर पचहत्तर दिन लग जाएगा तो आपने कहा बी अकेले उस कार्य को एक तिहाई, अगर पूरा काम पचहत्तर दिन में तो एक तिहाई पच्चीस दिन में। समझ में आया? मैंने बी और सी को एक व्यक्ति मान लिया, यानी बी और सी मिलके पैंतालीस दिन में, ए और बी और सी मिलके तीस दिन में। हमने बी और सी को स्मॉल बी मान लिया, यानी स्मॉल बी पैंतालीस दिन में, ए प्लस स्मॉल बी तीस दिन में, तो स्मॉल बी का निकाल सकते थे यहाँ से कि स्मॉल बी तो <coughs> दिया गया था, ए निकाल सकते थे, ए निकाला हमने नब्बे दिन में। ए अगर पूरा कार्य नब्बे दिन में कर सकता है, बी इससे बीस परसेंट ज़्यादा कुशल है, यानी बी पचहत्तर दिन में करेगा। अब बी अगर पचहत्तर दिन में कर सकता है तो एक तिहाई काम को पच्चीस दिन में करेगा, दैट्स इट. देखो ए बी मिलके किसी कार्य को छत्तीस दिन में करते हैं, बी और सी तीस दिन में, ए बी सी टुगेदर चौबीस दिन में, तो ए और ए अकेले तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट कितने दिन में करेगा। ए और बी मिलके छत्तीस, बी और सी मिलके तीस, ए बी सी मिलके चौबीस। इन तीनों जो जो डेज दिए गए हैं इनका एलसीएम ले लो। छत्तीस और चौबीस का अगर एलसीएम निकालना होता तो बहत्तर आता, लेकिन बहत्तर और तीस का एलसीएम निकालेंगे तो बहत्तर में छः तो बहत्तर और तीस में छः तो कॉमन आ जाएगा, लेकिन इसमें पाँच ऐसा है जो इसमें नहीं आ रहा, यानी बहत्तर में पाँच से गुणा कर देंगे, यानी तीन सौ साठ यूनिट आपका टोटल वर्क हो गया। अगर छत्तीस दिन में ए और बी तीन सौ साठ तो एक दिन में ए और बी मिलके दस, बी और सी तीस दिन में एक सौ साठ, यानी बी और सी एक दिन में मिलके बारह यूनिट, और ए बी सी चौबीस दिन में, यानी ए और बी और सी मिलके पंद्रह यूनिट करते हैं एक दिन में। तो कहा गया ए एक तिहाई कितने दिन में। अब देखो अगर ए और बी बराबर दस दिया गया, यानी ए प्लस बी बराबर दस दिया गया, बी और सी मिलके बारह, यानी बी प्लस सी बराबर बारह दिया गया, और आपसे कहा गया ए बी सी कितना है, ए बी सी मिलके चौबीस, यानी आपको दिया गया A plus B plus C मिलके पंद्रह यूनिट काम करते हैं। बोलो क्लियर। <clears throat> अब मैं अगर एक काम करूं, क्या करूं, मैं अगर एक काम करूं कि इन दोनों को जोड़ूं तो यहाँ से कितना हो जाएगा ए प्लस बी और एक बी फर्जी रहेगा, यानी ए प्लस बी और प्लस बी और प्लस सी, ये बराबर कितना आ जाएगा बाईस यूनिट। आपको यहाँ से एक चीज़ पता है कि इतने की value A plus B plus C की वैल्यू पंद्रह है, तो यहाँ से पंद्रह प्लस बी बराबर बाईस, यानी बी बराबर सात, बी बराबर सात हो गया। आपको निकालना है ए कितने दिन में करेगा, ए प्लस बी बराबर दस है, बी बराबर सात है, तो ए कितना हो जाएगा तीन यूनिट, यानी ए एक दिन में तीन यूनिट करेगा। तो आपको करना कितना था, एक तिहाई कार्य को, टोटल कार्य तीन सौ साठ था, उसका एक तिहाई करना था, यानी एक सौ बीस यूनिट करना था। ए एक दिन में कर रहा है तीन यूनिट, एक सौ बीस करने के लिए चालीस दिन लगेंगे। तो खुश हो गए mts लेवल का प्रश्न करके। अब आते हैं chsl लेवल, यानी टेन प्लस टू लेवल का प्रश्न करने में। कहा गया ए किसी कार्य को तैंतीस दिन में, बी सेम वर्क एक थर्ड टाइम टेकन में कर लेगा। देखो ए तैंतीस दिन में करता है तो बी कहा गया एक तिहाई समय में वही कार्य कर लेगा, यानी बी वही कार्य तैंतीस का एक तिहाई यानी ग्यारह दिन में कर सकता है। तो कहा गया कि अगर एक साथ कार्य करें तो पाँच दिन में तो कहा गया कि अगर एक साथ कार्य करें तो पाँच दिन में कितना कार्य कर लेंगे। समझिएगा बात को। ये भाई साहब तैंतीस दिन में, ये भाई साहब ग्यारह दिन में। <laughs> ठीक है, ग्यारह तैंतीस का एलसीएम ले लो, तैंतीस यूनिट टोटल कार्य हो गया। तैंतीस यूनिट अगर टोटल कार्य हो गया, ए तैंतीस दिन में तैंतीस यूनिट करता है, यानी ए एक दिन में एक, बी तैंतीस, ग्यारह दिन में तैंतीस, यानी एक दिन में तीन यूनिट करता है। दोनों मिलके एक दिन में चार यूनिट करेंगे। कितने दिन में? पाँच पाँच दिन करते हैं एक साथ, यानी पाँच दिन में बीस यूनिट करेंगे। टोटल वर्क था तैंतीस, तो कितना भाग करा? बीस बटे तैंतीस, एक आ गया। एक कार्य को अट्ठारह दिन में, प्रश्न को देखिएगा और उत्तर करने की कोशिश करिएगा। एक कार्य को अट्ठारह दिन में कर सकता है और बी जो है केवल नब्बे परसेंट इफिशियंट है ए का। ए अगर अट्ठारह दिन में कर सकता है, बी इसका नब्बे परसेंट इफिशियंट है, यानी कि अगर ए एक दिन में दस यूनिट करता है तो बी नब्बे परसेंट नहीं, बी एक दिन में नौ यूनिट करता है। तो आप कह, कह रहे हैं कि अगर ये दस यूनिट एक दिन करते हुए अट्ठारह दिन में करता है, यानी टोटल वर्क एक सौ अस्सी, तो बी कितने दिन में करेगा? नौ यूनिट पर डे करते हुए एक सौ अस्सी बटे नौ, यानी कि बीस दिन में। क्लियर हो गया? <laughs> अब यह ऐसे करो, देखो किसी की कार्यकुशलता का अनुपात क्या होता है, आपको हमेशा पता होना चाहिए कि ए और बी की कार्यकुशलता का जो अनुपात होगा, कार्यकुशलता का अनुपात कितना है, ए अगर सौ करता है तो बी कितना करता है, नब्बे। कार्यकुशलता का अनुपात उनके द्वारा लिए गए दिनों के अनुपात के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी ये बराबर हो जाएगा बी द्वारा ए और बी की कार्यकुशलता का अनुपात, यानी कि एफिशिएंसी का रेशियो दस बटे नौ, ये बराबर हो जाएगा बी ए की कार्यकुशलता बटे बी की कार्यकुशलता, एफिशिएंसी ऑफ ए बटे एफिशिएंसी ऑफ बी बराबर टाइम टेकन बाई बी, उल्टा कर देना, टाइम टेकन बाई बी, हमें बी का पूछा गया है, बटे टाइम टेकन बाई ए अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह, एक्स बराबर बीस, जिससे मन करे उससे कर लेना, शादी नहीं। ये प्रश्न कहा गया चौबीस आदमी छः दिन में कर सकते हैं, तो छत्तीस आदमी डबल लेंथ की वॉल को कितने दिन में। मैंने क्या बताया था, अगर काम भी दे दिया जाए तो एम वन डी वन बटे डब्ल्यू वन बराबर एम टू डी टू बटे डब्ल्यू टू, यही पूछा गया। यहाँ पे जो दिया गया है वो पुट कर दो, जो निकालना है वो निकाल। चौबीस आदमी छः दिन में छत कितना एक वॉल को, छत्तीस आदमी कितने दिन में कंप्लीट करेंगे, यानी डी टू निकालना है, डबल लेंथ को यानी डब्ल्यू टू दो है, दो से कट जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह डी टू बराबर एक सौ चौवालीस यानी डी टू बराबर आठ। पी किसी कार्य का अकेला पचास परसेंट काम छः दिन में, <laughs> यानी कि पचास परसेंट यानी आधा, पी अकेला आधा छः दिन में पूरा बारह दिन, क्यू आधा नौ दिन में यानी क्यू पूरा अट्ठारह दिन में, आर की सहायता से छः दिन में, यानी पी क्यू आर मिल जाए तो छः दिन में हो जाता है। देखो बारह अठारह और छः का एलसीएम हो जाएगा छः यूनिट छत्तीस, तो पी बारह दिन में छत्तीस, एक दिन में तीन, क्यू अठारह दिन में छत्तीस, एक दिन में दो, और पी क्यू आर मिलके छः दिन में, तो छः दिन में अगर छत्तीस यूनिट यानी P plus Q plus R एक दिन में छः यूनिट करेंगे, क्योंकि छः दिन में छत्तीस करते हैं। अब एक दिन में अगर छः कर रहे हैं यानी P plus Q plus R, तो पाँच प्लस आर बराबर छः, यानी आर की वैल्यू हो गई एक, यानी आर एक दिन में एक यूनिट करता है। अब हमसे कहा गया कि पच्चीस परसेंट काम करवाना है, हमने कहा था टोटल काम छत्तीस यूनिट है, उसका पच्चीस परसेंट यानी नौ यूनिट करवाना है। अगर नौ यूनिट करवाना है, आर अकेले एक दिन में एक यूनिट करता है तो नौ यूनिट करने में नौ दिन लगेंगे। ए पचास परसेंट काम को तीस दिन में करता है, वो पंद्रह दिन तक काम करता है। फिर बी अकेले रिमेनिंग वर्क को तीस दिन में, तो कहा गया ए और बी एक साथ काम करें तो पच्चीस परसेंट कितने दिन में हो जाएगा। प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, ए आधे कार्य को तीस दिन में कर सकता है, ठीक है, उसने इस पर पंद्रह दिन काम किया। अगर आधा काम तीस दिन में कर सकता है तो पंद्रह दिन में एक चौथाई क्या होगा। शेष कार्य, शेष कितना है, एक बटे चार हो गया तो तीन बटे चार बचा, तीन बटे चार को बी तीस दिन में करता है तो बी पूरा कितने दिन में कर सकता है, चालीस दिन में। यानी ए अकेले आधा कार्य का तीस दिन में करता है, यानी ए पूरा कार्य साठ दिन में, बी चालीस दिन में। तो आपसे कहा गया एक साथ कार्य करते हुए पच्चीस परसेंट भाग को कितने दिन में पूरा करेंगे। तो पूरा कार्य अगर ए साठ दिन में पूरा कर सकता है, बी चालीस दिन में, तो दोनों मिलकर साठ गुणे चालीस बटे साठ दिन चालीस यानी चौबीस दिन में पूरा कर लेंगे। अगर दोनों मिलकर चौबीस दिन में पूरा कर ले रहे हैं तो एक चौथाई करने में छः दिन लगेंगे। ये प्रश्न आपको खुद करना है, ये भी प्रश्न आपको खुद करना है। थर्टी से thirty percent working six hours a day complete work, ये वाला हमने कर ही लिया है, ये वाला करना। ए और बी किसी कार्य को दस और पाँच दिन में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने दो दिन तक कार्य किया, उसके बाद बी को सी द्वारा रिप्लेस कर दिया गया और जॉब को नेक्स्ट तीन दिन में खत्म कर लिया। देखो ऐसा प्रश्न बढ़िया, ए दस दिन में, बी पाँच दिन में, एलसीएम ले लिया हमने दस यूनिट, यानी ए अगर दस दिन में दस यूनिट यानी ए एक दिन में दो यूनिट, तो एक दिन एक यूनिट, और बी पाँच दिन में दस यूनिट यानी बी एक दिन में दो यूनिट। दोनों ने मिलकर काम करना शुरू किया, यानी एक दिन में तीन यूनिट हो रहा है, दो दिन तक इन्होंने काम किया यानी कि छः यूनिट हो गया। अब बचा कितना, चार यूनिट। इस चार यूनिट को बी तो चला गया और सी आ गया, यानी ए और सी अब काम कर रहे हैं। ए और सी मिलके तीन दिन में चार यूनिट कर देते हैं, यानी ए और सी मिलके अगर तीन दिन में चार यूनिट करते हैं, यानी एक दिन में ए और सी मिलके चार बटे तीन यूनिट करते हैं, और ए अगर एक यूनिट करता है और ए और सी मिलके चार बटे तीन, तो सी एक दिन में एक बटे तीन यूनिट करता है। बोलो क्लियर। तो कहा गया सी अकेले इस कार्य का पचास परसेंट भाग को, हमने टोटल वर्क माना दस यूनिट, इसका आधा करवाना है यानी पाँच यूनिट करवाना है। सी एक दिन में कर रहा है एक बटे तीन यूनिट, तो पाँच यूनिट करने के लिए पाँच बटे एक बटे तीन यानी पंद्रह दिन की आवश्यकता होगी। कहा गया पंद्रह दिन में कर सकता है जब आठ घंटे पड़े, यानी उसके एक सौ बीस घंटे का काम है, एक सौ बीस घंटे में वो खत्म कर सकता है। अब बारह दिन में अगर पूरा करना है तो एक सौ बीस बटे बारह यानी दस दिन लगेंगे, दस घंटे पर डे करने पड़ेंगे। देखो ये प्रश्न देखो, ए और बी किसी कार्य को सत्ताईस और छत्तीस दिन में कर सकते हैं। ए कुछ दिन काम करता है, उसके बाद बी ज्वाइन कर लेता है। उन्होंने एक साथ कार्य तब तक किया जब तक काम खत्म नहीं हो जाता। तो अगर टोटल अट्ठारह दिन लगे तो <coughs> ए और बी ने एक साथ कितने दिन काम किया। देखो सत्ताईस और छत्तीस का तुरंत एलसीएम ले लो, कितना हो जाएगा एक सौ आठ, यानी ए अगर सत्ताईस दिन में एक सौ आठ करता है यानी एक दिन में चार, बी छत्तीस दिन में एक सौ आठ, एक दिन में तीन। दोनों ने एक साथ काम करना शुरू किया, मान लो ये दोनों एक साथ एन दे एन डेज करते हैं, तो इन्होंने सात एन तो एक साथ करा होगा। उससे पहले उससे पहले तक ए ने कुछ दिनों तक काम किया, फिर बी उसके साथ जुड़ गया।
देखो अगर एन दिन तक इन्होंने एक साथ काम किया और टोटल काम 18 दिन में पूरा हुआ, यानी कि कितने दिन तक ए अकेले ने कार्य करा, आपने कहा 18 दिन में पूरा और एन दिन तक इन्होंने साथ, यानी 18 माइनस एन। आप एक बात बताओ, ए एक दिन में करता है चार यूनिट, अठारह माइनस एन दिन में बहत्तर माइनस चार एन यूनिट इसने करा, सात एन इन्होंने मिलके करा, ये ए ने अकेले करा, ये इन दोनों ने मिलके, और ये टोटल मिलके 108 यूनिट हो गया। यानी हम कह सकते हैं तीन एन बराबर छत्तीस, यानी एन बराबर बारह। तो इन्होंने कितने दिन एक साथ मिलके काम किया, बारह दिन। मैंने क्या कहा, मैंने कहा एक दिन में ये सात यूनिट करते हैं, मान लो एन दिन इन्होंने सात काम किया, तो अगर एन दिन सात काम करते हैं और काम अट्ठारह दिन में पूरा होता है, यानी अट्ठारह माइनस एन दिन, एन अकेले कार्य करा। इन दोनों इन दोनों ने <coughs> इन दोनों ने मिलके एन दिन कार्य करके सात दिन इन्होंने कर लिया। ए चार यूनिट पर डे करते हो, अट्ठारह माइनस एन दिन में इतना, और कार्य खत्म हो गया, यानी कि एक सौ आठ के बराबर है। यहाँ से हमने सॉल्व कर लिया। देखो जब ऐसा प्रश्न है कि ए और बी मिलके पंद्रह दिन में, हमने कहा ए और बी मिलके पंद्रह दिन में कर लेते हैं कोई कार्य, ए बी सी मिलके दस दिन में कर लेते हैं, तो आपसे पूछा गया सी कितने दिन में, तो ए और बी को एक व्यक्ति मान लो, मान लो ये एक्स लिखा, तो एक्स पंद्रह दिन में, एक्स प्लस सी दस दिन में, तो सी कितने दिन में करेगा। सिंपल सा प्रश्न बन गया कि एक्स अकेले कोई कार्य पंद्रह दिन में कर लेता है, एक्स सी की मदद से दस दिन में करता है, तो सी कितनी देर में करेगा, ये निकाल सकते हैं। कहा कि ए किसी कार्य को चालीस दिन में कर सकता है, बी ए से साठ परसेंट अधिक कार्य कुशल है, तो ये अगर चालीस दिन में कर सकता है और एक साठ परसेंट ज़्यादा कार्य कुशल है, तो सौ बटे एक सौ साठ इसके, देखो ए चालीस दिन में कर सकता है, बी जो है इससे साठ परसेंट ज़्यादा कार्य कुशल है, तो उसको कितने दिन लगेंगे, सौ बटे सौ दन साठ, सौ बटे एक सौ साठ दिन लगेंगे, सौ बटे एक सौ साठ गुना टाइम लगेगा ए द्वारा लिए गए टाइम का। तो ये हो गया पाँच, ये हो गया आठ, यानी बी को कितना लगा, पाँच बटे आठ गुणे चालीस, यानी पच्चीस दिन बी को लगा। अब आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ए चालीस दिन में कर सकता है, ये पच्चीस, चालीस पच्चीस का एलसीएम कितना हो गया दो सौ, यानी ये एक दिन में पाँच करेगा, ये एक दिन में आठ करेगा, दोनों मिलके एक दिन में कितना करेंगे तेरह, दस दिन तक काम किया एक सौ तीस यूनिट हो गया, अब बचा सत्तर यूनिट, इसी पे गेम खेलना। सी अकेले शेष कार्य को साढ़े दस दिन में पूरा करता है, यानी सत्तर यूनिट को सी साढ़े दस दिन में पूरा करता है, ठीक है। तो एक साथ कार्य करते हुए बी और सी मूल कार्य के चौवालीस परसेंट को कितने दिन में कर देंगे। हमने मूल कार्य कितना माना था मेरे भाई, मूल कार्य हमने माना था दो सौ यूनिट, दो सौ यूनिट का चौवालीस परसेंट करना है, यानी हमें अट्ठासी यूनिट करना है, अट्ठासी यूनिट करना है। कौन कौन करेगा, बी और सी। बी एक दिन में कितना काम करता है, हमने कहा, अभी हमने कहा था कि बी एक दिन में करता है कितने यूनिट, बी एक दिन में कितना यूनिट करता है, अगर पच्चीस दिन में दो सौ तो एक दिन में आठ यूनिट, तो बी करेगा आठ यूनिट और प्लस सी हमने देखा सी एक दिन में कितना कर रहा है सत्तर बटे दस पॉइंट पाँच, या हम ऐसे करें सात इसको एक सौ पाँच लिख लें, इसको सात सौ लिख लें, पंद्रह से काट दे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह से कटेगा, या सात से काट ले, सॉरी सात से कटेगा पंद्रह, सात से कटेगा ये सौ, तीन से कट, पाँच से कटेगा तीन, पाँच से कटेगा ये बीस, यानी कि ये आठ करता है, ये बीस बटे तीन करता है। अट्ठासी यूनिट हमने करना है। तो आपने कहा बी और सी एक साथ मिलके आठ प्लस बीस बटे तीन करते हैं, अट्ठासी यूनिट करना है, यानी कितना दिन लगेगा? आप कहेंगे टोटल वर्क बटे एक दिन में किया गया कार्य, एक दिन में किया गया कार्य चौवालीस बटे तीन, अट्ठासी करना है, यानी छः दिन लगेंगे। कहा गया ए एक कार्य को छियासठ दिन में, बी उसी कार्य को ए द्वारा लिए गए समय के दो तिहाई में, यानी ये छियासठ दिन में तो बी इसका दो तिहाई यानी चौवालीस दिन में, तो बी कितने दिन में कर सकता है? चौवालीस। कहा गया बारह दिन में कितना कार्य कर सकते हैं? बारह दिन में छाछठ कर, करने वाला बारह बटे छाछठ करेगा, बारह दिन में चौवालीस वाला बारह बटे चौवालीस करेगा। आपको इसको सॉल्व कर लेना है। एक बटे बाईस को हम बारह बटे बाईस को हम ले लो, बारह बटे बाईस, एक बटे तीन यहाँ, एक बटे दो यहाँ, यानी पाँच बटे छः बचेगा। अब इसी को सॉल्व करना है, छः दूनी बारह, दो से एक अटा ग्यारह, यानी पाँच बटे ग्यारह हिस्सा हो जाएगा। क्या कहा गया? ए बी सी किसी कार्य को करते हैं। कहा गया ratio of work done by A and B together with respect to C is thirteen ratio three, यानी ए और बी मिलके तेरह काम करते हैं तो सी तीन काम करता है। बी और सी और ए का रेशियो जो है वो एक रेशियो एक है, यानी कि बी और सी मिलके और ए, मतलब बी और सी मिलके और जितना काम करते हैं और ए जितना काम अकेले करता है, दोनों का रेशियो एक रेशियो एक है, यानी बी और सी मिलके ए के बराबर काम करते हैं। बोलो क्लियर? <clears throat> अगर ए और बी मिलके तेरह यूनिट करते हैं, सी अकेले तीन यूनिट जोड़ें तो हम कह सकते हैं ए बी सी मिलके सोलह यूनिट करते हैं। बोलो क्लियर? और ए बी सी मिलके सोलह यूनिट करते हैं, बी और सी ए के बराबर ही काम करते हैं, तो टू ए बराबर सोलह, या हम कह सकते हैं ए आठ यूनिट करता है। अब देखो ए आठ यूनिट करता है, सी तीन यूनिट करता है, तो बचा कौन? ए आठ यूनिट, सी तीन यूनिट, बी पाँच यूनिट। तो पूछा गया मोस्ट एफिशिएंट कौन है? सबसे ज़्यादा ए करता है। और ऐसे ये करने की ज़रूरत ही नहीं थी, अगर बी और सी को मिलके ए के बराबर दिया गया था, इसी लाइन से आपका क्लियर हो जाता कि सबसे एफिशिएंट ए है। कहा गया ए एक चौथाई कार्य को दो दिन में, बी तीन पांचवा हिस्सा छः दिन में। ए एक चौथाई अगर दो दिन में, यानी ए पूरा कार्य आठ दिन में, बी तीन बटे पाँच छः दिन में, यानी एक बटे पाँच दो दिन में, यानी पूरा दस दिन में। तो एक साथ कितने दिन में? आठ गुणे दस बटे आठ धन दस, दो नौ अट्ठारह, दो चौको चालीस बटे नौ, यानी चार से चार बटे नौ दिन में। अब आते हैं उन प्रश्नों पे जिसका आप इतनी देर से वेट कर रहे थे, graduation level post. To do a certain work A is forty percent more efficient than B. बोलो क्लियर है? यानी कि बी अगर पाँच यूनिट करता है तो ए सात यूनिट करता है, सिंपल सी बात। कहा गया they can do the same work in fifteen days working together. अगर एक साथ काम करें तो सात और पाँच बारह यूनिट एक दिन में होगा, अगर वो एक साथ काम करते हैं तो पंद्रह दिन में कर सकते हैं, यानी टोटल वर्क हो गया बारह गुणे पंद्रह, यानी एक सौ अस्सी। अब कहा गया ए ने कार्य शुरू किया, पंद्रह दिन के बाद छोड़ दिया, एक दिन में करता कितना है? सात यूनिट, पंद्रह दिन में एक सौ पाँच यूनिट कर दिया होगा, यानी अब बचा पचहत्तर यूनिट।
पचहत्तर यूनिट को बी और सी मिलकर दस दिन में करते हैं, यानी बी और सी अगर दस दिन में पचहत्तर, यानी एक दिन में बी और सी मिलके साढ़े सात यूनिट करते हैं। बी और सी मिलके साढ़े सात यूनिट, बी अकेले पाँच यूनिट, तो सी कितना करता है? ढाई यूनिट। तो आपसे कहा गया सी अकेले मूल कार्य का एक तिहाई कितने दिन में कर देगा? हमने कहा मूल कार्य कितना था मेरे भाई? मूल कार्य कितना था? <coughs> मूल कार्य कितना था? 180 यूनिट। 180 का कितना करवाना है? एक तिहाई, यानी 60 यूनिट करवाना है। अगर एक दिन में ढाई करता है तो 60 यूनिट करने के लिए साठ बटे ढाई, या हम कह सकते हैं यहाँ हटाया जीरो, यहाँ काटा पच्चीस, दूना पचास, पच्चीस चौको सौ, यानी चौबीस दिन लगेंगे। कुछ भी नहीं था इस प्रश्न में, आराम से कर सकते थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक्स और वाई एक साथ कार्य करें तो 20 दिन लगता है किसी कार्य को पूरा होने में। एक्स और वाई मिलके 20 दिन, वाई और जेड मिलके 24 दिन में करते हैं। ठीक है, अब देखो कहा कि एक्स 10 दिन तक कार्य कर लिया, उसके बाद वाई 18 दिन और जेड अकेले 13 दिन काम करता है और काम खत्म हो जाता है। एक्स ने कितने दिन कार्य किया? 10 दिन, यानी 10 दिन तो एक्स ने काम किया। वाई ने 18 दिन, यानी 18 दिन वाई ने काम किया, और जेड ने कितने दिन काम किया? 13 दिन, यानी 13 दिन जेड ने काम किया और काम खत्म हो गया। <clears throat> 20 और 24 का एलसीएम ले लो तो 120 यूनिट, 120 यूनिट टोटल कार्य हो गया, यानी कि ये 120 के बराबर है। एक्स और वाई मिलके 20 दिन में 120, यानी एक दिन में 6, वाई और जेड मिलके 24 दिन में 120, यानी एक दिन में 5। अब देखो सबसे पहले एक्स से शुरू करो, 10 एक्स है, अगर यहाँ पे 10 वाई होता तो 10 कॉमन ले लेते, यानी 10 इंटू एक्स प्लस वाई आ जाता। अब बचा कितना? 8 वाई। अगर यहाँ पे 8 जेड होता तो 8 कॉमन ले लेते तो 8 वाई प्लस जेड हो जाता। अब यहाँ पे बचा कितना? 5 जेड बराबर 120। अब आप देखो 10 times of x plus y यानी कि 60, ये लिखा है 60, मतलब 60 इधर माइनस में हो गया। वाई प्लस जेड बराबर 5, तो 8 वाई प्लस जेड 40, ये 40 इधर हो गया, यानी 5 जेड बराबर 20, यानी जेड बराबर 4 यूनिट। अब जेड हो गया 4 यूनिट, जेड हो गया 4 यूनिट, जेड अगर 4 यूनिट हो गया तो यहाँ से वाई की वैल्यू कितनी हो गई? वाई प्लस जेड बराबर 5, यानी कि वाई की वैल्यू 1, और वाई यहाँ रखेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा 5 यूनिट, क्योंकि एक्स प्लस वाई बराबर 6, वाई बराबर 1, तो एक्स बराबर 5। आप कहा गया एक्स और जेड ने करना है, एक्स और जेड एक दिन में कितना करेंगे? 9 यूनिट। हमें करना कितना है? 75%, 120 का 75% 90। अगर एक दिन में 9 यूनिट हो रहा है तो 90 यूनिट होने के लिए कितना दिन लगेगा? <laughs> नब्बे बटे नौ यानी कि 10 दिन। कहा गया कि एक वर्कर है जो अपने प्रति घंटे की मजदूरी में साढ़े बारह परसेंट बढ़ा देती है। साढ़े बारह बारह परसेंट बढ़ाने का मतलब कि अगर वो 8 करती थी तो एक बटे आठ हिस्सा बढ़ा के यानी 9 कर देती है अभी मजदूरी प्रति घंटे, ठीक है। <clears throat> कहा गया लेकिन प्रति सप्ताह काम किए गए घंटों की संख्या में 10% गिरावट होती है, यानी कि अगर वो पहले 10 घंटे काम करती थी तो अभी 9 घंटे काम करती है, ये कहने का मतलब हो गया। तो कहा गया कि यदि 40 घंटे के लिए उसे इतना मिलता है तो उसके कुल साप्ताहिक वेतन में प्रतिशत वृद्धि कितनी है। देखो आपको ये देने की कोई ज़रूरत नहीं थी, वो पहले 8 रुपये प्रति घंटे कमाती थी, 10 घंटे काम करती थी, यानी 80 रुपये कमाती थी।
अभी उसने नौ रुपये प्रति घंटे चार्ज किया, लेकिन अब वो नौ ही घंटे काम कर पाती है, यानी अभी वो इक्यासी रुपये कमाती है, यानी अस्सी के मुकाबले इक्यासी हो गई। जो चीज़ पहले अस्सी थी अब इक्यासी हो गई, यानी कि बढ़ी कितनी, एक बटे अस्सी। एक बटे अस्सी कितना परसेंट होता है आप कहेंगे सौ बटे अस्सी, बीस चौको अस्सी, बीस पंचे सौ, यानी कि एक दशमलव दो पाँच परसेंट की वृद्धि हुई। बस सिंपल सी बात है, ये लाइन का कोई यूज नहीं था यहाँ पे। चलो ये प्रश्न आपको होमवर्क के रूप में दिया जा रहा है, और क्यों दिया, ताकि इसको कैलकुलेशन थोड़ा सा करके निकालो और आप देखना कि आंसर क्या आ रहा है। इसके बाद हमारा पाइप एंड सिस्टर्न करना है, उसके साथ इसका मैं सोल्यूशन करवा दूंगा, ठीक है। पाइप एंड सिस्टर्न के साथ इसका सोल्यूशन आ जाएगा। वीडियो को एक हज़ार लाइक तक पहुंचा देना प्लीज़, ठीक है। एक के लाइक बहुत ज़्यादा होता है मुझे पता है, लेकिन आप लोग पहुंचा दोगे ये भी मुझे पता है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जल्दी जल्दी करके हम टॉपिक वाइज सोल्यूशन कंप्लीट करेंगे विद इन टाइम। तो keep watching, keep subscribing and join Telegram channel for PDF. Bye, take care, love you all, all the very best for all jobs. Vande Mataram and Jai Hind.